हे गाइस, स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में। तो ये है हमारे पास, इसके अंदर है big slate stone, निकल जा, इसके अंदर है big slate stone. चलिए मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है big slate stones, यहाँ पर आप देख सकते हो big slate stones. और ये है हमारे पास कुछ Slate Pencil और ये है चांद तारा ब्रांड की Slate Pencil. तो आज मैं आपकी एक कन्फ्यूज़न भी दूर करने वाला हूँ और आपको बहुत कुछ बताने भी वाला हूँ। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके रख दो, नीचे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रख दो। मैं आपके लिए आगे भी ऐसी और भी वीडियोज़ इस चैनल पर लाता रहूँगा। तो सबसे पहले बात करते हैं Slate Pencil की। ये जो Slate Pencil होती है ना, ये देखिए कुछ इस तरह की शेप में होती है, लेकिन जो ये slate stone होता है ना, इससे बनाई जाती है ये Slate Pencil. जी हाँ, पहले Slate Pencil बनने से पहले ये Slate Pencil कुछ इस तरह से होती है। सबसे पहले इस तरह का स्टोन बनाया जाता है। एक्चुअली जो ये स्टोन बनाया गया है ये स्पेशल खाने के लिए ही बनाया गया है, क्योंकि जब Slate Pencil बनाई जाती है तो ऐसा स्टोन नहीं होता है, बल्कि बड़े बड़े स्टोन्स होते हैं, फिर उनको प्रॉपर कट कर दिया जाता है। कट करने से पहले कुछ इस तरह से बनाया जाता है, उसके बाद कुछ इस तरह से ये slate stone बनता है और इससे Slate Pencil बनती है। तो सबसे पहली बात, ये slate stone भी खाने के लिए बनाया जाता है, Slate Pencil भी खाने के लिए बनाया जा रहा है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि Slate Pencil का कुछ काम होता नहीं है, कहीं पर भी ये लगती नहीं है, ना इसे लिखा जाता है, ना कुछ भी किया जाता है। तो ये Slate Pencil बनाने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसको सिर्फ खाने के लिए बनाया जाता है। आजकल जो भी आप लोगों ने देखे होंगे वो सिर्फ इसको खाने के लिए यूज़ करते हैं। वहीं पर बात की जाए slate stone या Slate Bar की, और ये जो Slate Bar है ना, यहाँ पर आप देख सकते हो, ये मैंने अमेज़ोन से ऑनलाइन ऑर्डर किया है। टू टू ट्वेंटी नाइन का ये मुझे पड़ा है। इसमें अंदर ये तीन Slate Bars है या स्लेट स्टोन्स है। एक्चुअली ये slate stone होता है, Slate Bar ऐसे नहीं होते, Slate Bar कुछ इस तरह के होते हैं। तो ये जो slate stone है ये स्पेशल मैंने देखने के लिए मंगाया था कि आखिर ये Slate Pencil कैसे slate stone से बनाई जाती है। ये slate stone बड़े बड़े होते हैं और इनको ज़मीन से खोद कर निकाला जाता है और फिर उनको इनको प्रॉपर पहले तोड़ा जाता है, उसके बाद इनको इस तरह की शेप में कट कर दिया जाता है। इसके बाद एक ही प्रोसेस होती है जिसमें ये Slate Pencil इससे काटी जाती है। ये देखिए, ये देखिए कुछ इस तरह के होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। और इससे मोटी Slate Pencil बनती है। ये जो slate stone है इससे मोटी Slate Pencil बनती है, मोटा होता है, यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह का ये होता है। बस इसको इस तरह से काटा जाता है और इससे Slate Pencil बनाई जाती है। और सबसे पहली बात मैं आप लोगों को बता दूं कि सबसे जो डेंजरस जो खाने के लिए होगा वो slate stone ही होता है। एक्चुअली बनते तो दोनों पत्थर से ही है, दोनों पत्थर ही होते हैं, लेकिन ये जो slate stone होता है ये बहुत ही हैवी होता है, बहुत ज़्यादा होता है। एक slate stone से बहुत सारी Slate Pencil बनती है, इससे भी ज़्यादा बनती है। तो जो लोग भी या ज़्यादातर लड़कियाँ या औरतें इसको खाती है वो Slate Pencil slate stone अगर खाती है तो उनको ज़्यादा दिक्कत होने वाली है और बहुत ही जल्दी दिक्कत होने वाली है। बहुत ज़्यादा डस्टी भी होता है ये। और अगर slate pencil खाई जाती है तो ज़्यादा नहीं खाई जाती है, थोड़ी बहुत ही खाई जाती है, लेकिन जो स्लेट स्टोन होती है बहुत ज़्यादा हैवी होता है, आपके पेट में बहुत सारी ये प्रॉब्लम करता है। डाइजेशन की प्रॉब्लम आम बात है, कब्ज़ होना आम बात है, लेकिन इससे सीरियस प्रॉब्लम्स भी होती है। तो मेरा कहना आप लोगों के लिए बस यही है कि प्लीज़ इसको खाना छोड़ दो और इसको भी खाना छोड़ दो। दोनों देखने के लिए अच्छी होती है, टेस्टी भी होती है। जो लड़कियां इसको खाती है, औरतें खाती हैं, उनको ये टेस्टी लगती है, लेकिन डेंजरस ये इतनी ज़्यादा होती है जितना आप लोग आप लोगों ने सोचा भी नहीं होगा। बहुत ज़्यादा डेंजरस होती है और इसको बहुत ज़्यादा खाया जाता है। यहाँ पर चांद तारा ब्रांड की Slate Pencil है और इससे ना सारी ब्रांड्स की Slate Pencil बनाई जाती है। मैं आप लोगों को बता दूं कि ये जो स्लेट स्टोन है इसका काम ही यही होता है, इससे Slate Pencil बनाई जाती है। अब तो आपको ये भी ऑनलाइन देखने को मिल जाता है, खाने के लिए मिल जाता है। एक्चुअली ये देखने के लिए, खाने के लिए मिल जाता है। और इस तरह की ये Slate Pencil इससे बनती है। ये देखिए चांद तारा ब्रांड की Slate Pencil बिल्कुल कट करके कुछ इस तरह की शेप में इसको लाया जाता है। तो इससे बनती है ये Slate Pencil. ये बात हमेशा याद रखना। और इसको तो खाने के लिए बनाया गया, स्पेशल बनाया गया, क्योंकि इसका कोई काम है नहीं। इसको Slate Pencil, इससे Slate Pencil बनाई जाती है और इसको खाने के लिए ही यूज़ किया जाता है। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो, छोटी सी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर से लाइक करके रख दो। नीचे चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस चैनल को जरूर से फटाफट से इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो। नीचे कमेंट करके आप लोग बता सकते हो कि क्या आप लोग भी इसको खाते हो और आपको इन दोनों में से ज़्यादा टेस्टी कौन सा लगता है। आप लोग जरूर से कमेंट करके बता सकते हो। और आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दो वीडियोज़ आ रही होगी, आप किसी एक वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो।